हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो बच्चे स्टेनो के लिए पेपर देने वाले हैं allahabad high court bharti में, तो उन्हें अंतिम दस दिन जो बचे हैं इसमें क्या रणनीति लेके चलनी चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी चाहिए, ठीक है, कौन से बच्चे हैं जिनकी तैयारी अच्छी ऑलरेडी है, कौन सी गलतियां आप पेपर में नहीं करना चाहेंगे, कौन सी नहीं करनी चाहिए, ये सारी बातें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और जो लोग नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे किसी भी भर्ती से जुड़ी हुई जानकारी आपको मिलती रहे। सबसे पहली बात, सेलेक्ट होने की रणनीति क्या है। देखिए, आपको तीन चीज़ें जाननी है। सौ नंबर का exam, पचास का शॉर्ट हैंड, पचास की टाइपिंग। पचास की टाइपिंग में आप मिस्टेक नहीं करें। और जो सौ नंबर का exam है ये भी आपको ठीक-ठाक निकालना होगा। तो कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए। जिनकी शॉर्ट हैंड अच्छी है उनके तो पचास में से ठीक-ठाक नंबर आ जाएंगे, पर जिनकी शॉर्ट हैंड नहीं अच्छी है उनके लिए मैं बता देता हूँ कि अगर आपकी शॉर्ट हैंड नहीं अच्छी है तो आपको अच्छा खासा स्कोर रिटर्न में करना है, क्योंकि पेपर का लेवल बहुत टफ नहीं होता है। जैसा अब तक पेपर हुए हैं तो आप पचहत्तर से अस्सी के बीच स्कोर कर लें जिनकी शॉर्ट हैंड बहुत अच्छी नहीं है और टाइपिंग अच्छी है, ठीक है। अब दूसरी बात, जिनकी शॉर्ट हैंड अच्छी है वो लोग भी सत्तर से नीचे ना आए, क्योंकि पता नहीं है कब कट ऑफ उठ जाएगी, आप किस कैटेगरी में हैं। मैं ये जो स्कोर बता रहा हूँ मैं जनरल ओबीसी को टारगेट करके बता रहा हूँ, बाकी की कट ऑफ इससे नीचे रहती है। तो आप सत्तर से नीचे ना आए, क्योंकि पेपर का लेवल इतना टफ नहीं रहा पिछली दो परीक्षाओं में। कोई भी एवरेज बच्चा पैंसठ से सत्तर का स्कोर कर सकता है उस exam में। अगर आप सेलेक्ट होना चाहते हैं तो आपको एवरेज से ऊपर जाना है, इसका मतलब है आपको सत्तर से ऊपर जाना है। अगर शॉर्ट हैंड अच्छी है और टाइपिंग अच्छी है तब भी आप सत्तर से ऊपर का स्कोर करके सेफ हो जाएंगे, ठीक है। अगर वो नहीं अच्छी है तो आप लोगों को अस्सी के ऊपर स्कोर करना पड़ेगा। हालांकि इतना मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि पेपर में लेवल ही इतना हार्ड नहीं है पेपर का, तो अस्सी से ऊपर नंबर ना लाएं बच्चे, बच्चे बहुत सारे नंबर लाएंगे। तो इतने नंबर लेके चलने हैं। अब उसके लिए रणनीति और क्या रखनी है, क्या चीज़ें पढ़नी है आपको, ठीक है, क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या गलतियां नहीं करनी है, ये देख लीजिए। तो पढ़ने के लिए मैं बता दूं, नॉर्मल आपकी जो हिंदी है दो दिन पढ़ के आप रिवीजन कर लेंगे जो पहले से पढ़ रहे हैं। इंग्लिश जो पहले से पढ़ रहे हैं वो तीन दिन में इसका रिवीजन कर लेंगे, और जिन्हें मैथमेटिक्स पहले से आती है वो चार दिन में इसका रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। एक दिन बचा आपका, वो एक दिन आप कहीं भी लगाएं, वो आपकी इच्छा पर है, मैंने बता दिया। जिनको इनमें से कोई भी चीज़ नहीं आती, बच्चे नए हैं, तो मैं उनको बता दूं हिंदी पर ज़्यादा समय ना दें, फटाफट दो दिन में रिवीजन मार रिवीजन क्या दो दिन में स्टडी मारें आप, ठीक है। आपको समय कहाँ देना है? समय देना है इंग्लिश में। अगर आपको मैथ नहीं आती है तो मैथ पे बहुत ज़्यादा टाइम ना खर्च करें, अब दस ही दिन बचे हैं, ठीक है। आपको समय कहाँ खर्च करना है? इंग्लिश पे समय खर्च करें, एक्टिव पढ़, एक्टिव पैसिव पढ़ लें, नरेशन यानी डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ लें, ठीक है। इसके अलावा क्लोज टेस्ट कैसे करते हैं उसकी ट्रिक सीख लें, पैसेज कैसे करते हैं उसकी ट्रिक सीख लें। मतलब जहाँ पर एग्जैक्ट फैक्ट नहीं पढ़ने हैं आपको, रूल्स बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ने हैं, वो चीज़ें आप तैयार करें तीन से चार दिन में इंग्लिश की, ठीक है। और आप जीएस में जीएस में जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और जो करंट के क्वेश्चन हैं, इनकी वीडियोस यूट्यूब पर देख लें, छः पाँच पाँच छः छः घंटे की मैराथन देख लें कई सारी। ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनकी तैयारी बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और जिनकी तैयारी पहले से है उन्हें रिवीजन करना है बस। करंट अफेयर्स आपने नहीं पढ़ रखा है तो जो लास्ट में एक दिन आपका छूट रहा है उसमें करंट अफेयर्स पढ़ लें। और जीएस में आप बहुत कुछ नहीं कर सकते हैं अगर आपने पहले से नहीं पढ़ रखी है या पहले से रिवीजन नहीं कर रखा है तो जीएस के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, किसी की अच्छी है किसी की नहीं अच्छी है, एक दिन में आप उसे पढ़ ही नहीं सकते। बाकी मैंने बता दिया है, जो लोग सहमत हैं वीडियो को लाइक करेंगे, जो नहीं सहमत हैं वो अपनी स्ट्रेटजी जो उनकी है, जो उनको लगता है सही होगी, वो कमेंट करके बताएंगे। अब ये बताएं कि कौन से बच्चे आसानी से सेलेक्ट होने वाले हैं। ये देखिए, जो बच्चे एसएससी की तैयारी दो से तीन साल से कर रहे हैं, दो से तीन साल से जो बच्चे एसएससी में सीजीएल, सीएचएसएल या एमटीएस की भी तैयारी कर रहे हैं, वो बच्चे इसका रिटर्न आसानी से क्वालिफाई कर देंगे। शॉर्ट हैंड की प्रॉब्लम उनमें से हो सकती है किसी को, ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी शॉर्ट हैंड ठीक ठाक है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो एसएससी स्टेनो की तैयारी कर रहे थे तो उनको मैथ्स में थोड़ी मेहनत करनी है और वो मान लो कि सिलेक्टेड ही है इसकी रिटर्न के एग्जामिनेशन में। तो ऐसे बच्चों से आपको कंपेयर करा जाए तो आपको उनकी कम से कम बराबरी करनी है, उनसे आगे नहीं निकलना है, तो तभी आप exam क्वालिफाई कर पाएंगे। ज़्यादातर बच्चे इन एग्ज़ाम्स में वही निकल जाते हैं जिनकी एसएससी की तैयारी बहुत अच्छी है। अब बात कर लें क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, तो एक चीज़ माइनस मार्किंग तो है नहीं, निगेटिव मार्किंग नहीं है, क्वेश्चन आपको सारे अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन ये गलती मत करना कि जो क्वेश्चन नहीं आ रहा उसमें भी तुक्का लगा के आगे बढ़ गए, जो क्वेश्चन नहीं आ रहा उसे छोड़ के रखना, ठीक है। जो क्वेश्चन बिल्कुल सही आ रहे हैं उन्हें करते जाना। लास्ट में आपको पता ज़रूर चलेगा पाँच मिनट बचे हैं, दस मिनट बचे हैं। अगर उस टाइम तक भी आपको उसका उत्तर याद नहीं आता है या आस पड़ोस से कहीं से सुनने में नहीं आता है, कई बार हमारे आसपास के बच्चों से हेल्प एक दो क्वेश्चन चार क्वेश्चन ही मिल जाती है, तो उसके लिए उसे छोड़ के रखना। कभी आपकी नज़र ऑफलाइन पेपर है उसके कॉपी पे पड़ जाए या उसके पेपर पे पड़ जाए आसपास किसी के, या कोई आपको बता दे, तब तक के लिए उस क्वेश्चन को छोड़ो। कभी-कभी हमारा दिमाग भी उस समय याद नहीं कर पाता है, तो उसे छोड़ देना चाहिए। उस समय के लिए गलत टिक करके आगे नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि आप वाइटनर थोड़ी लगा सकते हैं उसमें। सबसे पहली बात यह हो गई। दूसरी बात यह हो गई कि जो सब्जेक्ट आपको आता है, पेपर किसी भी सब्जेक्ट से स्टार्ट हो रहा, लेकिन जो सब्जेक्ट आपको आता है उसे पहले कर लें, ठीक है। जिन लोगों को मैथ्स अच्छी आती है वो मैथ्स को पहले करेंगे, जिनको मैथ्स में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम है वो मैथ्स को पहले ना करें, ये मेरा सजेशन है, ठीक है। वो फिर हिंदी को कर लें, जीएस को कर लें, फिर इंग्लिश को कर लें, फिर मैथ्स को करें, जिनकी मैथ्स ज़्यादा अच्छी नहीं है। जिनकी मैथ्स अच्छी है वो उसे कहीं भी रख के पंद्रह बीस मिनट में सॉल्व कर सकते हैं पूरी। तो ये जो बातें, बहुत सारी गलतियां जो बच्चों से होती हैं मैंने बता दी हैं। उम्मीद है आप सबके लिए वीडियो हेल्पफुल होगा। जिनके लिए हेल्पफुल होगा वो लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़ जाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए।